Hello friends, welcome back to our YouTube channel. आज के वीडियो में हम बात करेंगे प्लांट पैथोलॉजी को किस तरह से प्रिपेयर करें जिससे कि हमारे JRF Plant Science में ज़्यादा से ज़्यादा हम स्कोर कर सकें। How to prepare plant pathology for subject for JRF Plant Science examination. तो इसमें हम देखेंगे कि uh, जो प्लांट पैथोलॉजी सब्जेक्ट होता है उसका वेटेज कितना होता है, मतलब कि uh, कितने क्वेश्चंस उससे पूछे जाते हैं करीबन हर साल, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे कौन-कौन सी रिकमेंडेड बुक्स हैं, कौन सी थ्योरी के लिए आपको पढ़ना चाहिए और कौन सी बुक्स आपके लिए ऑब्जेक्टिव को सॉल्व करना चाहिए जिससे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा उसको स्कोर कर सकें और आपको समझने में ईजी हो। इसके बाद हम देखेंगे कि कौन-कौन से सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं प्लांट पैथोलॉजी सब्जेक्ट से, जिससे करंटली जो दो तीन साल से जो नया पैटर्न चेंज हुआ उसके अकॉर्डिंग ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। और फोर्थ नंबर पे हम इसको डिस्कस करेंगे कि क्या आपके लिए पर्टिकुलर जो अपकमिंग स्टूडेंट्स हैं उनके लिए क्या-क्या टिप्स हैं, ठीक है, किस तरह से वो पढ़ें और क्या-क्या उनके लिए हेल्पफुल हो सकता है। तो कुछ प्रिपरेशन टिप्स के बारे में भी हम लास्ट में बात करेंगे। तो सबसे पहले देखें वेटेज की अगर बात करें तो करीब बीस से तीस क्वेश्चंस प्लांट पैथोलॉजी सब्जेक्ट से आते हैं, जो कि एक बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस है एक सौ बीस में से, क्योंकि आपका मेजर यहीं पर डिसाइड हो जाता है कि पैथोलॉजी में कि आपको किस तरह से आपका जेआरएफ में टोटल स्कोर रहेगा। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। जैसे पिछली बार करीब पच्चीस से छब्बीस क्वेश्चंस पिछली बार पैथोलॉजी में पूछे गए थे, इस बार भी बहुत अच्छा, बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पैथोलॉजी सब्जेक्ट से पूछे गए। तो आपको इस सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। और दूसरा है कि मोस्ट स्कोरिंग सब्जेक्ट है, आपको ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती, मतलब जो चीज़ है तो है, ऐसा ज़्यादा कुछ उसमें रहता नहीं है। तो आ, ये भी बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट है। अगर पैथो, प्लांट पैथोलॉजी अगर सब्जेक्ट आपका स्ट्रॉन्ग नहीं है तो आप आ, सीधी बात है कि आप जेआरएफ की जो रेस है, जो कंपटीशन है जेआरएफ में, उससे जनरली बाहर हो जाएंगे। क्योंकि पैथोलॉजी सब्जेक्ट अगर आपके बीस पच्चीस क्वेश्चंस जो हैं उसमें से अगर आपके दस पंद्रह क्वेश्चंस अगर गलत हो गए तो फिर आपके लिए बहुत दिक्कत होने वाली है एज अ अच्छी रैंक सिक्योर करने में और जेआरएफ फेलोशिप को पाने के लिए। अगर इसके बाद देखें रिकमेंडेड बुक्स कौन-कौन सी हैं, तो सबसे पहली बुक है introduction to pathology by Agrimoon PDF. तो पहली बुक है एग्रीमून की पीडीएफ, जो सबसे इम्पोर्टेंट हो जाती है। इसमें सारे चैप्टर्स के बारे में ब्रीफ में दिया हुआ है, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस, करीब फिफ्टी टू एट्टी परसेंट जो पैथोलॉजी का सिलेबस है वो इस पीडीएफ से कवर हो जाता है, एग्रीमून की जो पीडीएफ है, ठीक है। बाकी आप और जो पीडीएफ है जैसे कि पैथोलॉजी की एनजी रंगा की जो पीडीएफ है, इन दोनों को अगर आपने अच्छे से कर लिया तो आपका फिफ्टी टू एट्टी परसेंट सिलेबस जो पैथोलॉजी है वो आपका कवर हो जाएगा और आपके जो बेसिक्स हैं वो बहुत अच्छे से इस, इसी इन्हीं दो पीडीएफ से कवर हो सकते हैं। इसके बाद है प्रिंसिपल्स ऑफ प्लांट पैथोलॉजी, आर एस सिंह की बुक है, ये भी बहुत बढ़िया बुक है। इन तीनों को आप कर लेना थ्योरी के लिए तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। इसके बाद एक बुक और है, fungi bacteria and viruses, S C Dubey की बुक लिखी हुई है, ज़्यादा मोटी नहीं है आपके लिए, मुश्किल से दस से पंद्रह दिन, दस दिन मान लो कि दस दिन में यह बुक आपकी कंप्लीट हो जाएगी। तो इतना ज़्यादा इसमें है नहीं, और लेकिन जो पॉइंट्स दिए हुए हैं बहुत ब्रीफ में है और बहुत अच्छे से इन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है, तो वो पॉइंट्स भी आपके लिए बहुत अच्छे रहने वाले हैं। चार बुक हो गई। इसके बाद पाँचवें नंबर की जो बुक है प्लांट पैथोलॉजी इन ओवरव्यू, ये M K Khokhar and S S Sharma की बुक है, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है। जनरली इसको लोग बहुत प्रेफर नहीं करते, बट इस बुक में इतना प्रिसाइज दिया हुआ है, इतना जो, जो इन्होंने जो बुक लिखी है बहुत ही प्लांट पैथोलॉजी के लिए बहुत ही ज़रूरी बुक है। इस बुक को अगर आप अच्छे से कर लोगे तो जो आपके डायरेक्ट जो क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, वो बहुत अच्छे से कवर हो जाएंगे। आपके बैक्टीरिया का पोर्शन भी बहुत अच्छे से इसमें से कवर हो जाएगा, और वायरस का जो पोर्शन है वो भी क्लासिफिकेशंस वगैरह बहुत सारी चीज़ें इसमें अच्छे से दी हुई हैं, और टू द पॉइंट वाली ये बुक है। और जो हमारे भट्टाचार्य में जैसे जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं एक हज़ार क्वेश्चंस, तो उसका पॉइंट वाइज भी उन्होंने लिख, लिखा हुआ है उसमें करीब, ठीक है। तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक हो जाती है, करीब इस साल बहुत ज़्यादा क्वेश्चन इससे डायरेक्टली पूछे गए हैं। तो इस बुक को मैं ज़रूर रिकमेंड करूँगा कि आपके लिए इस बुक को ज़रूर से ज़रूर परचेज़ करना चाहिए। तो ये मेनली पांच बुक्स हैं एज आपको थ्योरी के लिए। जब बात करें ऑब्जेक्टिव के लिए, तो ऑब्जेक्टिव के लिए plant pathology at a glance आप लगा सकते हैं, ज़्यादा मोटी नहीं है, इसमें करीब एक हज़ार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं, ठीक है। और जनरली अलग अलग दिए हुए हैं, जैसे कि plant pathology, general plant pathology का अलग दिए हुए हैं, इसके बाद जो वायरसेस है उसका अलग दिया है, बैक्टीरिया के क्वेश्चंस अलग दिए हुए हैं। तो ऐसे करके इन्होंने क्लासीफाइड करके दिए हुए हैं क्वेश्चंस, तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और इस बुक के ज़रूर याद रखें कि जो शुरू में जो कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, जैसे कि एक्सप्लेनेशन टाइप के कुछ क्वेश्चंस हैं, करीब सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चंस हैं, तो उनको भी आप अच्छे से पढ़ें, उनका जो कंसेप्ट है उसको अच्छे से समझें, किस तरह से इन्होंने इसको डिस्क्राइब किया है ब्रीफ में, तो वो सब आप अच्छे से देख लें, क्योंकि वो कंसेप्चुअल क्वेश्चंस हैं। इसके बाद आ, कुछ मैच द कॉलम्स क्वेश्चंस हैं, तो उनको भी एक बार अच्छे से देखें। इसके बाद लास्ट में अपेंडिक्स वगैरह है, तो उसमें जो लास्ट में जो कुछ टेबल्स या पॉइंट्स जो चार्ट्स वगैरह दिए हुए हैं क्लासिफिकेशंस वगैरह के, और जैसे कि कौन सा वायरस किस के द्वारा ट्रांसमिट हो रहा है, किस इंसेक्ट के द्वारा ट्रांसमिट हो रहा है, कौन सा डिसीज़ किसके द्वारा पर्टिकुलरली कॉज हो रहा है, तो ये सब आपके लिए भट्टाचार्य की जो बुक है ऑब्जेक्टिव, उसको बहुत ही अच्छे से पढ़ना चाहिए और हो सके तो उसको बार बार रिवाइज़ करें, जिससे कि वो आपको मेमोरी में आ जाए। इसके बाद एक और बुक है, a competitive book of plant pathology by Prashant Kumar Dewangan and Bhumika Koma के द्वारा ये बुक लिखी हुई है। तो ये बुक भी अच्छी है, इसको भी आप ऐसे लगा सकते हैं, बट अगर आपको भट्टाचार्य कंप्लीट होने के बाद इस बुक पे आप जाएं तो सही रहेगा। तो ये बुक हमारी ऑब्जेक्टिव और थ्योरी की बुक्स देख ली, इसके बाहर ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो क्वेश्चंस होते हैं बेसिक्स क्वेश्चंस आते हैं और कंसेप्चुअल क्वेश्चन आते हैं। तो आप अगर इन्हीं बुक्स को बहुत अच्छे से कर लोगे, एक बार दो तीन बार अगर आपने रिवाइज़ कर लिया तो जहाँ तक आपके चांसेस हैं कि आप इनको बहुत अच्छे से जो अगले साल पेपर होने वाला है J R F twenty twenty two में, तो उसमें आप अच्छे से स्कोर कर सकते हैं पैथोलॉजी में, आपकी पैथोलॉजी में अच्छी कमांड भी रहेगी। अब हम बात करें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि डिसीजेज, जो इंपॉर्टेंट क्रॉप्स हैं उनके डिसीजेज आपको अच्छे से करना है। अब आप डिसीजेज़ की बात करें तो देखो जनरली हम जो सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में जो हमारे यूनिवर्सिटी कोर्सेज में जो पैथोलॉजी के जो डिसीजेज़ हैं उनको हम जनरली वहाँ पे याद हो जाते हैं, और आ, कुछ जो डिसीजेज़ याद नहीं हो, जैसे कि भट्टाचार्य में लास्ट में करीब बहुत ज़्यादा क्रॉप्स के डिसीज़ दिए हुए हैं, तो आप उनको भी ऐसे याद कर सकते हैं। आ, कौन सा डिसीज़ किसके द्वारा हो रहा है, कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या है, अगर किसी डिसीज़ में पर्टिकुलरली इंपॉर्टेंट सिम्टम्स आ रहा है तो वो किस तरह का सिम्टम्स है, ये सब चीज़ें हमारे लिए याद करनी है मेनली तो। और इसके बाद अगर देखें तो और पर्टिकुलर डिसीज़ है तो उसको मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे, तो ये दो तीन चीज़ें मेनली होती हैं। तो ये आपकी जो रिकमेंडेड बुक्स हैं उन सब में दिया हुआ है, उसे बहुत एक्सट्रीमली आपको नहीं पढ़ना, मतलब कि आप उसी पे मतलब लगे हुए हो डिसीज़ डिसीज़, तो वो भी ज़्यादा नहीं। इसके बाद तो सेक्सुअल स्टेजेस और एसेक्सुअल स्टेजेस, वो ज़रूर आप उन पर थोड़ा फोकस रखना कि किसकी सेक्सुअल स्टेज क्या है, तो वो भी as a important role play करती है उसमें। इसके बाद मैनेजमेंट, जो डिसीज़ हम पढ़ेंगे उनका मैनेजमेंट देखना है। इंटीग्रेटेड डिसीज़ मैनेजमेंट आप एक बार अच्छे से पढ़ लें, जिसमें कि कल्चरल मेथड्स हुई, मैकेनिकल मेथड कौन कौन सी यूज़ करते हैं, केमिकल में कौन कौन से, केमिकल में बहुत इंपॉर्टेंट आ जाता है जो क्लासिफिकेशन है, फंगिसाइड्स का जो क्लासिफिकेशन है, कौन कौन सी एंटीबायोटिक्स को हम एज ए यूज़ करते हैं, कौन कौन सी जो फंगिसाइड्स हैं अपने एज ए सिस्टमेटिक है, कौन सा नॉन सिस्टमिक है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। इसके बाद जो 2020 में क्वेश्चंस में इतना कॉलम करके क्वेश्चंस आया था, तो उसमें पूछा गया था कि कौन सी फंगी किस ग्रुप से रिलेटेड है सिस्टमिक फंगिसाइड्स में, तो वो भी आपके लिए अच्छे से आना चाहिए, ठीक है। तो वो फंगिसाइड फंगसाइड्स का जो क्लासिफिकेशन है उसको आप इसको अच्छे से करना चाहिए। इसके बाद है बायोलॉजिकल, तो बायोलॉजिकल में कौन कौन से बायोलॉजिकल एजेंट्स हैं जिनका हम यूज़ कर सकते हैं, किस तरह से जो अपना होस्ट प्लांट रेजिस्टेंस वर्क करता है, ये सब आपको एक बार अच्छे से देख लेना है। बेसिक क्वेश्चन जनरली से पूछे जाते हैं। इसके बाद जो जनरली क्वेश्चंस अभी आ रहे हैं वो आ रहे हैं एटियोलॉजिकल एजेंट्स पे, जैसे कि रस्ट की अगर बात करें, smut, powder mildew, downy mildew, wilts, yellows, necrosis, mosaic, inaenesis, blight and witches broom. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पर्टिकुलरली हर एक के अकॉर्डिंग आपको पढ़ना है। जैसे कि आप रस्ट पढ़ रहे हो तो रस्ट के जनरली क्लासिफिकेशंस क्या होता है, कौन कौन सी जो रस्ट हैं, जैसे कि रोमाइसिस, पक्सीनिया वगैरह हुई, तो ठीक है, ये सब अलग अलग किस किस पे किस तरह से जो डिसीजेज हैं वो कॉजेज़ करते हैं, कौन सी क्रॉप पे कौन सा आ, जो फंगस है वो एज ए डिसीज़ कॉज करती है रस्ट डिसीज़। इसके बाद कुछ आ, जैसे कि एक्सेप्शंस हैं, जैसे कि एल्गी के द्वारा भी कुछ रस्ट डिसीजेज होते हैं, जैसे कि ठीक है red rust of mango and tea, तो ये सब आपको ऐसे याद रखना चाहिए। जैसे कि इस साल जो वाइट ब्लिस्टर्स के ऊपर क्वेश्चन आ गया था कि white rust of crucifer mustard से रिलेटेड, तो आपको ऐसा बेसिक आइडियाज़ याद रखना है ओरिजिनल्स के बारे में।
अब इसके बाद है स्मार्ट, तो स्मार्ट ऑस्टिजनल्स में आती है, इसके बारे में आपको स्मार्ट के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है, जो डिफरेंट तरह से अपन उसको क्लासीफाइड करते हैं, ठीक है, तो वो आपको ऐसा पूरा का पूरा क्लासिफिकेशन आपको जो एग्रीमून की पीडीएफ है उसमें मिल जाएगा। एस एस शर्मा की जो बुक है उसमें भी दिया हुआ है और एस सी दुबे की जो बुक है उसमें भी दिया हुआ है, तो ये पोर्शन आपका वहाँ से अच्छे से कवर हो जाएगा। इसके बाद पाउडर मिड्यूल, तो पाउडर मिड्यूल में देखो जनरली कौन कौन सी फंगस पाउडर मिड्यूल कॉजेज करती हैं, ठीक है, एरिसेफी हुआ, ठीक है, पोडोसफेरा वगैरह, ये तो जितनी भी हैं यूनिसोला वगैरह, तो इन सबको आपको अच्छे से क्लासिफिकेशन करना, उनका किस तरह से उनके जो क्लिस्टोथीसियाज के अपेंडेजेस होते हैं वो होते हैं, एस्कस में कित, आ, कितने ऐसा ही होंगे, तो ये सब बातें आपको इसमें याद रखनी है, किसके द्वारा किसमें कॉज हो रहा है, जैसे कि अलग अलग क्रॉप में अलग अलग जो फंगस है वो ऐसा कॉज करती है पाउडर मिड्यूल, तो वो सब भी आपको याद रखना है। बेसिकली छः इंपॉर्टेंट है, फिर भी आप इन सबको अच्छे से देखें। इसके बाद डाउनी मिड्यूल की बात करें तो डाउनी मिड्यूल में भी आपको क्लासिफिकेशन अच्छे से करना है, ठीक है, कौन किसमें पेपिलेट होगा किसमें पेपिलेट नहीं होगा, इसमें वो सब चीज़ें आपको ऐसे एक बार अच्छे से देख लें जिससे कि आपको ऐसा दिक्कत ना हो। इसके बाद विल्ट, विल्ट जनरली फंगस के द्वारा कॉज होती है, फ्यूजेरियम द्वारा, बट और भी कुछ फंगसेस हैं जो विल्ट कॉज करती हैं, तो वो देख लें। कुछ बैक्टीरिया है वो विल्ट कॉजेस करते हैं, जन 2019 में क्वेश्चन आया था, ठीक है, बैक्टीरिया से रिलेटेड विल्ट वाला, तो आप उनको भी जनरली देख लें कि विल्ट किस किस के द्वारा हो रही है, ठीक है, विल्ट फंगस के द्वारा भी हो सकती है, बैक्टीरिया के द्वारा भी हो सकती है, तो ये सब चीज़ें आप एक बार अच्छे से देख लें। इसके बाद है येलोज किसके द्वारा हो रहा है, ठीक है, नेक्रोसिस में जो सेल डेथ होती है वो किस तरह से होती है, ठीक है, कौन कौन से डिसीजेज में नेक्रोसिस आने के चांसेस हैं, जैसे इस साल पूछा गया था, तो ये सब आपको ऐसा बेसिक्स हैं बट आपको ऐसा कवर करना है। मोज़ेक किस किस के द्वारा मोज़ेक हो सकता है, जनरली वायरल डिसीजेज में मोज़ेक देखने को मिलता है, बट ऐसा कौन कौन सा डिसीज है जिसमें कि वायरस के अलावा भी मोज़ेक देखने को मिलता है, तो ये सब बेसिक चीज़ें हैं जो आपको ऐसा जब आप इन बुक्स को कवर करोगे तो आपके ये बेसिक कंसेप्ट ऐसे क्लियर हो जाएंगे। इनिशंस वगैरह हुआ, ब्लाइट से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है, जैसे कि बिचेस ब्रूम जनरली जो फाइटोप्लाज्मा होते हैं वो कॉज करते हैं, बट ऐसा ये न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी के कारण भी हो सकता है, तो ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको आप पर्टिकुलरली जो अपनी क्रॉप वाइज है उसके हिसाब से आप देखें किस किस के द्वारा इसके क्या क्या एजेंट्स हो सकते हैं। इसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट जो टॉपिक आता है वो है हिस्ट्री। हमारी हिस्ट्री में आपको सभी की हिस्ट्री पढ़नी है, जैसे कि हाँ, किस तरह से जो बैक्टीरियोलॉजी की क्या हिस्ट्री रही है, वायरोलॉजी की क्या हिस्ट्री रही है, प्लांट जो पैथोलॉजी है उसकी किस तरह से हिस्ट्री रही है, कौन कौन सी इसमें एपिडेमिक्स वगैरह आई हैं, तो वो सब आपको ऐसे अच्छे से देखना है, किस तरह से डिसीज़ेस का इंट्रोडक्शन हुआ है, जो रूल्स वगैरह रेगुलेशंस क्या क्या चल रहे हैं उनको आपको ऐसे अच्छे से देखना है, क्वारंटाइन वगैरह से रिलेटेड। तो आपको ऐसा पूरी इसमें हिस्ट्री आपको अच्छे से कवर होनी चाहिए, कौन से साइंटिस्ट ने किस चीज़ की डिस्कवरी की है। इस साल भी करीब दो क्वेश्चंस डिस्कवरी से रिलेटेड, हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए, तो आपको ऐसा बेसिक्स जो है ये मेनली आपको कवर हो जाएगा। जो एच एस एस शर्मा की बुक है उससे कवर हो जाएगा। इसके बाद एग्रीमून एन जी रंगा की पीडीएफ, इनमें भी बहुत अच्छे से दिया हुआ है। तो आप जो रिकमेंडेड बुक्स हैं उनको फॉलो करें, ये सब पोर्शंस आपके जनरली उनसे कवर हो जाएंगे। इसके बाद फंगस, फंगस में आपको देखना है मार्फोलॉजी। मार्फोलॉजी जब आपको अच्छे से हो जाएगी तो आप उसके बेसिस पे क्या कर सकते हो, क्लासिफिकेशन कर सकते हो फंगस का, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन मार्फोलॉजी हो गए, और क्लासिफिकेशन आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, मतलब कि किस तरह से क्रोमिस्टा वगैरह, कौन का कौन सी फंगस स्यूडो फंगस है, कौन सी ट्रू फंगस है, आ, कौन सी किस ग्रुप में आ रही है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको ऐसा अच्छे से पता होनी चाहिए। जिसको फंगस का क्लासिफिकेशन जिसका स्ट्रॉन्ग कमांड रहती है उसका प्लांट पैथोलॉजी में इतनी ज़्यादा डिफिकल्टीज उसको फेस नहीं करनी पड़ती हैं। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपको फंगस का क्लासिफिकेशन अच्छे से पढ़ना। इसके बाद है रिप्रोडक्शन। फंगस में जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन किस तरह से हो रहा है, कौन कौन सी उसकी मेथड्स हैं, कौन कौन से एसेक्सुअल स्पोर्स बन रहे हैं, ठीक है, कौन कौन से सेक्सुअल स्पोर्स बन रहे हैं, तो ये सब आपको ऐसा देखना है। और बहुत इंपॉर्टेंट है कि रस्ट के बारे में जो पक्सीनिया ग्रामिनिस सिट्रिसी है उसका लाइफ साइकिल आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, कौन सी स्टेज के बाद कौन सी आ रही है, जैसे टेलियोस्पोर के बाद वेसिडिया आ रही है, इसके बाद पिकनिया, एस एस्कस, एस आई, उरिडिया वगैरह। तो ये सब जो आपको एज अ जो साइकिल है वो सारे साइकिल्स याद होने चाहिए, कौन सी स्टेज यूनिन्यूक्लिएट है, कौन सी बाई न्यूक्लिएट है, कौन सी स्टेज सिंगल सेल्ड है, कौन सी सेल बाई सेल्ड स्टेज है। तो आपको ऐसा ये याद होना चाहिए कब मियोसिस हो रही है, तो ये सब ऐसा आपको याद है। कौन सा किसमें डिसीज़ कॉज अटैक करता है, जैसे बरबरी पे कौन अटैक कर रहा है, कौन पक्ष जो वीट है उस पर अटैक कर रहे हैं, कौन से स्पोर्ट्स। तो ये सब आपके बेसिक्स हैं, ये आपके जनरली जो एग्रीमोन की पीडीएफ है उससे आपके कवर हो जाएंगे। इसके बाद एपिडेमियोलॉजी आपको अच्छे से देखना है, ठीक है, जो वंडर प्लांट के कंसेप्ट दिए हैं, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल वगैरह, तो ये सब आप बेसिक एक बार अच्छे से देख लोगे तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। होस्ट प्लांट रेजिस्टेंस आ जाएगा अपना। इसके बाद इन्फेक्शन फिनोमेना में क्या क्या होता है, post infection, pre infection, infection के टाइम पे क्या होता है और पोस्ट इन्फेक्शन इनके टाइम पे किस तरह से क्या क्या होता है, ठीक है। इसके बाद पैथोजेनेसिस में क्या प्रोसेस है, और बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है प्रोकैरियोट्स के बारे में आपको पढ़ना, कौन कौन से प्रोकैरियोट्स जैसे बैक्टीरिया वगैरह हो गए, किस तरह से डिसीजेस कॉज कर रहे हैं, तो वो सब आपको ऐसा अच्छे से देखना है। फाइटोप्लाज्मा, स्पायरोप्लाज्मा, ठीक है, और फेस्टिडॉइड्स, वेस्कुलर जो बैक्टीरियाज वगैरह हैं उनको आपको ऐसे अच्छे से देखना है, उनके द्वारा कौन कौन से डिसीजेज हो रहे हैं, क्या क्या उनकी विशेषताएं हैं, मॉलिक्यूल्स की क्या विशेषताएं हैं, तो ये सब आपको ऐसा अच्छे से पता होना चाहिए। तो ये मेजरली जो दस इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं इनको आपको बहुत अच्छे से कमांड होनी चाहिए, और जो रिकमेंडेड बुक्स हैं आपको उनसे उन्हीं को आप अच्छे से फॉलो कर लेंगे तो आपको ऐसा बहुत ज़्यादा दिक्कत फेस नहीं करनी पड़ेगी और आप मैक्सिमम स्कोर कर सकते हैं। इसके बाद अगर देखें जो 2022 में जो स्टूडेंट्स JRF का पेपर देंगे उनके लिए क्या इंपॉर्टेंट टिप्स हैं जो उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती हैं अगर वो इनको ऐसा यूटिलाइज़ करें तो। और पर्टिकुलर स्टूडेंट्स की अपनी तरीके से एक स्ट्रेटजी होती है, आप उसको भी अच्छे से फॉलो करें और इनमें से अगर आपको कोई भी पॉइंट इंपॉर्टेंट लगता है तो उसको भी अपनी स्टडी में शामिल करें। देखो सबसे पहले तो ये है कि जो पैथोलॉजी है आपको रैंक डिसाइडिंग फैक्टर की तरह काम करता है, यह बहुत ही स्कोरिंग सब्जेक्ट है। तो आप ऐसे इसको स्किप नहीं कर सकते कि यार हमने देखो यूनिवर्सिटी में दो फर्स्ट सेक फर्स्ट ईयर में पढ़ा, सेकंड ईयर, थर्ड ईयर में हमने इसके सब्जेक्ट्स जनरली पढ़े होते हैं, तो इस बेसिस पे नहीं कर सकते कि हम यार इसमें पढ़ रखा है हमने, अब हम इसको ज़्यादा इतना फोकस ना करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा से स्ट्रॉन्ग क्वेश्चंस बनते हैं, डीप क्वेश्चंस भी बोल सकते हैं, कुछ बेसिक्स बनते हैं बट कुछ क्वेश्चंस बहुत कंसेप्चुअल क्वेश्चंस बनते हैं जो जिनको आपको सॉल्व करने के लिए थोड़ा बैकग्राउंड, स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड उसके बारे में होना चाहिए। तो इसके बाद जो थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो पैथोलॉजी, जैसे कि कोई व्यक्ति अच्छे पैथोलॉजी अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर लेता है तो उसकी माइक्रोबायोलॉजी में भी अच्छे से कमांड होती जाती है। तो आप अगर पैथोलॉजी और माइक्रोबायोलॉजी दोनों को अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। एक सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग होगा तो आपको दूसरे को अच्छे से कवर करने में ज़्यादा दिक्कत फेस नहीं करनी पड़ती, एक दूसरे से इंटर रिलेटेड जनरली इनमें जो चीज़ें हैं वो रहती हैं। जैसे कि अगर बैक्टीरिया पढ़ रहे हैं, वायरस पढ़ रहे हैं, फंगस पढ़ रहे हैं, तो ये पैथोलॉजी में भी हैं और माइक्रोबायोलॉजी में भी हैं। बट माइक्रोबायोलॉजी में थोड़ा इंडस्ट्रियल यूजेस वगैरह जो है वो आ जाता है, और पैथोलॉजी में जो उसके कौन कौन से डिसीज कॉज कर रहा है, तो मतलब बहुत ज़्यादा इंटर रिलेटेड होते हैं। और जब हम उनके क्वेश्चंस भी देखते हैं तो हम उनमें ऐसा वो नहीं बता पाते कि ये क्वेश्चंस किस फील्ड से ऐसा रिलेटेड है। और फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सबसे पहले आपको कंसेप्ट को अच्छे से समझना है। जैसे कुछ कंसेप्चुअल पॉइंट्स रहते हैं, वैसे पैथोलॉजी में मेनली जो पोर्शन है वो आपको ऐसा याद करने वाला पोर्शन है, बट कुछ क्वेश्चंस कंसेप्चुअल क्वेश्चंस भी रहते हैं, कुछ कंसेप्ट भी रहते हैं, तो उनको भी आपको ऐसे अच्छे से समझना है जिससे कि आपके जो क्वेश्चंस हैं वो ऐसे गलत ना हो। और फिर इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि क्लासिफिकेशन को स्ट्रॉन्ग रखें। जैसे कि बैक्टीरिया का जो क्लासिफिकेशन है, Bergey's manual of systematic bacteriologies, Bergey's manual of determinative bacteriologies, तो इसके बेसिस पर आप जो क्लासिफिकेशन है उसको क्लासिफिकेशन करें। इसके बाद बैक्टीरिया का जो मॉर्फोलॉजिकल क्लासिफिकेशन है फ्लैजेला के बेसिस पे और जो बाकी जो बेसिस पे हुआ, ठीक है, ग्राम स्टेनिंग वगैरह, इन सब के बेसिस पे आप ऐसा अच्छे से क्लासिफिकेशन बहुत स्ट्रॉन्ग रखें, क्योंकि क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। इसके बाद वायरस का क्लासिफिकेशन, वायरस में कौन से में जेनेटिक मटेरियल किस तरह का, डबल स्टैंडर्ड, सिंगल स्टैंडर्ड, ठीक है, किसमें किस तरह से वो डिसीज़ कॉज कर रहा है, तो ये ऐसा आपको याद रखना है। और कौन सा उसका इंसेक्ट पेस्ट उसको ट्रांसमिट कर रहा है, क्या उसका वेक्टर कौन सा है, तो ये सब चीज़ें आपको ऐसा ज़रूरी हैं। इसके बाद अगर बात करें रिकमेंडेड बुक्स जो है उनको आप अच्छे से पढ़ें, पहली बार अच्छे से पढ़ें, दूसरी बार हो या तीसरी बार में आप जाके उसके नोट्स प्रिपेयर करें। और नोट्स जनरली क्या हो, प्रिसाइज होने चाहिए, बहुत छोटे नोट्स होने चाहिए। मतलब आपने एक चैप्टर पढ़ा, आठ दस पेज का एक चैप्टर है, तो मुश्किल से आप उसको एक पेज ही में सीमित तो उसका नोट्स बना लो, क्योंकि आपको रिवीजन में दिक्कत ना आए। ऐसा नहीं है कि आपने दस पेज का नोट्स बनाया, नोट्स पढ़ रहे हैं आप उसको किताब को दस पेज किताब को पढ़ें, आपने आठ पेज का उसमें नोट्स लिख दिया, तो ये आपकी पूरी तरीके से जो टाइम की है वो बर्बादी होगी, क्योंकि आप पहली बार जब पढ़ते हो तो चीज़ें आपको मैक्सिमम चीज़ें ऐसी लगती हैं कि ये भी चीज़ इंपॉर्टेंट हो सकती है, ये भी चीज़ इंपॉर्टेंट हो सकती है। बट जब हम सेकंड या थर्ड टाइम पढ़ रहे होते हैं तो मैक्सिमम चीज़ें हमारे लिए क्या हो जाती हैं, याद हो चुकी होती हैं। तो उनको हमें ऐसा नोट नहीं करना है। जो चीज़ हमें ऐसे लग रही है कि हम भूल सकते हैं या ऐसा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो एग्ज़ाम में आ ही सकती है, तो उस पॉइंट को आप ऐसा नोट्स बनाएँ, ठीक है। बिल्कुल ऐसा ये नहीं करें कि बुक को ऐसा प्रिंट कर दें उसमें, ठीक है, छाप दें। तो जो नोट्स हैं आपके ऐसा प्रिसाइज होने चाहिए और ऐसा उनकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। इसके बाद आप जितना बार पैथोलॉजी को रिवीजन करेंगे, ठीक है, तो उतना ज़्यादा आपको एज अ हेल्पफुल होता है। और जब देखो आप अलग अलग बुक पढ़ोगे, जैसे आपने एन जी रंगा की पीडीएफ पढ़ी, सबसे पहले एग्रीमून की पीडीएफ पढ़ी, फिर आपने एन जी रंगा की पीडीएफ पढ़ी, तो मैक्सिमम पोर्शन आपका एग्रीमून का उसी में आपका रिवीजन हो जाएगा। फिर आप थर्ड गए आर एस सिंह की बुक में, तो आप जब आर एस सिंह की बुक पढ़ रहे हो तो आपको जो एग्रीमून की पीडीएफ चल रही है और जो एन जी रंगा की बुक है उसका कुछ पॉइंट्स का आपको रिवीजन होता चला जाएगा साथ में। ऐसा नहीं है कि आपको ऐसा एक ही बुक आप बार बार लगा रहे हो, तो उससे नहीं, जैसे आप एक बार आपने पूरी चार पांच बुक एक साथ पढ़ ली, पहली दूसरी तीसरी, ऐसे चार पांच जितनी भी रिकमेंडेड बुक्स हैं उनको ऐसे पढ़ते गए और फिर दूसरी बार उनको इसी सिक्वेंस में पढ़ो, तो अब आप नोट्स बनाने के लिए पूरी तरीके से तैयार हो। और ये भी आपको पता चल जाएगा कि किस कौन कौन सा टॉपिक किस बुक में अच्छे से दिया हुआ है, कहाँ से उसको हम ऐसा अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। तो ये है। और लास्ट टाइम तक आते आते आपको ऐसे रिवीजन करीब चार से पाँच बार आपको रिवीजन हो जाना चाहिए, तीन से चार बार तो एटलीस्ट होना ही चाहिए, जिससे कि आप उसको ऐसा मैक्सिमम अच्छे से याद कर सकें और आपको एग्ज़ाम में ज़्यादा दिक्कत फेस ना करने पड़े। इसके बाद इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपको जो ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव है ज़्यादा से ज़्यादा लगाने चाहिए। और जैसे कि आप भट्टाचार्य में करीब एक हज़ार ही ऑब्जेक्टिव है, तो आपको एक हज़ार ऑब्जेक्टिव लगाने में मुश्किल से एक दिन का टाइम लगता है। चौबीस घंटे में आपको ईजिली आप कवर कर सकते हो जो ऑब्जेक्टिव है, और ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन की मान लो। तो आपको जो भट्टाचार्य की जो बुक है उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और कंसेप्चुअल क्वेश्चंस है, तो उस बुक को आप ऐसे जब भी आपको ऐसे लगे कि पैथोलॉजी में कुछ कंसेप्ट आपको ऐसा भूलने लगे, तो आप एक दिन में उसको ऐसा पूरी के पूरी जो क्वेश्चन है उसको एक बार पूरा रिवीजन कर लें उसी का, ऑब्जेक्टिव्स को लगा लें, जिससे कि आपको जो कंसेप्ट है वो मेमोरी में डबल से थोड़े थोड़े आ जाएँ। तो वो भी ऐसा आपको अच्छा हो सकता है कि आप ऑब्जेक्टिव्स को लगाएं और ज़्यादा से ज़्यादा और बार बार ऑब्जेक्टिव लगाएं, जिससे कि आपको देखो एग्ज़ाम तो आपका बेसिकली ऑब्जेक्टिव टाइप है, तो आपको ऑब्जेक्टिव ही एग्ज़ाम में देखने को मिलेंगे, तो जितना ज़्यादा आप उनके साथ फ्री हो पाएंगे उतना सही रहेगा। इसके बाद जब हम क्लासिफिकेशंस बात कर रहे होते हैं तो उसमें आप टेबल्स और चार्ट्स बनाएं, जैसे कि डिसीजेज आपको पर्टिकुलर क्रॉप के, जैसे कि राइस में सत्रह अठारह जो मेन डिसीजेज हैं उनके बारे में आपको ऐसा एक पेज में बना लेना है, ऐसे ही एक वीट का बना लेना है। ऐसे करके आप ऐसे जो चीज़ आपको ऐसे लगे कि आप ये भूल सकते हो उसको टेबल चार्ट्स बना के जो आपकी दीवार वगैरह उसमें ऐसा पुट कर सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, अगर आप इनको फॉलो करेंगे तो जनरली आपको हेल्पफुल होगा। और इस वीडियो को आप अपने जूनियर्स और बैचमेट्स के साथ ज़रूर शेयर करें और जो हमारा चैनल है उसको एज अ सब्सक्राइब करें, जिससे कि आगे की जितनी भी स्ट्रेटजीज़ वगैरह जो वीडियोस आने वाली हैं वो आपको एज अ हेल्पफुल हो, ठीक है।